Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम सीखेंगे daily use English word meaning, जिसे सीखना बहुत ज़रूरी है अगर आप english बोलना शुरू करना चाहते हैं। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट वर्ड है अवर। अवर मीन्स होता है हमारा या हमारी। फॉर एग्जाम्पल, ये हमारा घर है, this is our house. ये हमारा घर है, this is our house. Next word है your. Your means होता है तुम्हारा या तुम्हारी, आपका या आपकी। चारों ही मतलब के लिए english में your word का यूज करते हैं। For example, this is your, this is your, ये तुम्हारा है, this is your. Next word है वी। We means होता है हम या हम लोग। We means हम या हम लोग। हम खुश हैं। अगर आपको बोलना हो कि हम खुश हैं, english में बोलेंगे we are happy. We are happy, हम खुश हैं, we are happy. You, you means होता है तुम या आप। तुम या आप, दोनों ही शब्द के लिए english में you word का यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, तुम अच्छे हो, you are good. तुम अच्छे हो, you are good. They, they means होता है वे या वे लोग। दे, they means होता है वे या वे लोग। फॉर एग्जाम्पल, वे लोग आ रहे हैं, वे लोग आ रहे हैं, they are coming, they are coming. He, he का मीनिंग होता है वह, और ये मेल के लिए यूज होता है, यानी कि लड़कों के लिए यूज होता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, वह एक लड़का है, he is a boy. Boy means होता है ना लड़का, he is a boy. She, she means भी होता है वह, लेकिन ये फीमेल के लिए यानी कि लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए यूज होता है, ठीक है। वह एक लड़की है, she is a girl. वह एक लड़की है, she is a girl. It, it means होता है यहाँ, और ये नॉन लिविंग के लिए यूज होता है, ठीक है। अगला वर्ड है there. There means होता है उनका या उनकी। जब आप किसी की चीज के बारे में बात करते हैं तो आप there word का यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये कार उनकी है, this is their car. ये कार उनकी है, this is their car. अगला वर्ड है his. His means होता है उसका या उसकी। यूज फॉर मेल्स यानी कि लड़कों के लिए यूज किया जाता है। His means होता है उसका और उसकी, और ये लड़कों के लिए यानी कि मेल्स के लिए यूज किया जाता है। हर, हर मीन्स भी होता है उसका या उसकी, लेकिन ये फीमेल्स के लिए यानी कि लड़कियों के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। दोनों का डिफरेंस समझ आ गया, याद रहेगा। अगला वर्ड है मी। मी मीन्स होता है मुझे। मी, मी मीन्स होता है मुझे। फॉर एग्जाम्पल, शो मी, मुझे दिखाओ। शो मी, मुझे दिखाओ, या बोल सकते हैं टेल मी, मुझे बताओ। टेल मी, मुझे बताओ।
अगला वर्ड है देम। देम मीन्स होता है उन्हें। देम देम मीन्स होता है उन्हें। शो देम, उन्हें दिखाओ। शो देम, उन्हें दिखाओ, या बोल सकते हैं टेल देम, उन्हें बताओ। अगला वर्ड है what. What means होता है क्या। For example what is this, ये क्या है। What is this, ये क्या है। Who, who means होता है कौन। Who are you, तुम कौन हो। Who are you, तुम कौन हो। विच, which means होता है कौन सा। विच, which means होता है कौन सा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बोलना हो कि कौन सा अच्छा है तो आप english में बोलेंगे which one is good, which one is good. Next word है when. When means होता है कब। When means कब। फॉर एग्जाम्पल कब जाना है, when to go. कब जाना है, when to go. How, how means होता है कैसे। फॉर एग्जाम्पल कैसे हो, अगर आपको पूछना है तो आप english में पूछेंगे how are you, how are you, कैसे हो, how are you. अगला वर्ड है वाई। वाई मीन्स होता है क्यों। वाई, वाई मीन्स क्यों। हुज, हुज मीन्स होता है किसका। हुज किसका। वेयर, वेयर मीन्स होता है कहाँ। वेयर, वेयर मीन्स कहाँ। फॉर एग्जाम्पल कहाँ जाना है, वेयर टू गो, कहाँ जाना है, where to go. Whom, whom means होता है किसे। हुम किसे। What for, what for का मीनिंग होता है किस लिए। What for किस लिए। अगला वर्ड है वेनेवर। वेनेवर का मीनिंग होता है जब भी। वेनेवर जब भी। How long, how long का मीनिंग होता है कितनी देर। How long कितनी देर। एनीवन, एनीवन का मीनिंग होता है कोई भी। एनीवन कोई भी। How much, how much का मीनिंग होता है कितना। How much कितना। How many times, how many times का मीनिंग होता है कितनी बार। How many times कितनी बार। At what time, at what time का मीनिंग होता है किस समय। एट what time किस समय। विथ हुम, विथ हुम का मीनिंग होता है किसके साथ। विथ हुम किसके साथ। आस्क, आस्क का मीनिंग होता है पूछो। आस्क पूछो। फॉर एग्जाम्पल आस्क मी, मुझसे पूछो। आस्क मी मुझसे पूछो। अगला वर्ड है टेल। टेल का मीनिंग होता है बताना। टेल बताना। फॉर एग्जाम्पल मुझे बताओ। टेल मी मुझे बताओ। Tell me. Whatever, whatever का मीनिंग होता है जो भी। What ever जो भी।
This, this का मीनिंग होता है यह। फॉर एग्जाम्पल, ये कार है, this is a car. That, that का मीनिंग होता है वह। फॉर एग्जाम्पल, वह कार है, that is a car, that is a car. Next word है एवरीवन। एवरीवन का मीनिंग होता है हर कोई या सब लोग। एवरीवन हर कोई या सब लोग। एवरीथिंग, एवरीथिंग का मतलब होता है सब कुछ। एवरीथिंग सब कुछ। नथिंग का मीनिंग होता है कुछ भी नहीं। नथिंग कुछ भी नहीं। नेक्स्ट वर्ड है ऑलवेज। ऑलवेज का मीनिंग होता है हमेशा। ऑलवेज हमेशा। फॉर एग्जाम्पल, मैं हमेशा आपके साथ हूँ। I am always with you. मैं हमेशा आपके साथ हूँ। I am always with you. Never, never का मीनिंग होता है कभी नहीं। नेवर कभी नहीं। समटाइम्स, समटाइम्स का मीनिंग होता है कभी कभी। समटाइम्स, समटाइम्स का मीनिंग होता है कभी कभी। समटाइम्स कभी कभी। ऑफन, ऑफन का मीनिंग होता है अक्सर। ऑफन अक्सर। विथ, विथ का मीनिंग होता है साथ। विथ साथ। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपके साथ हूँ। I am with you. मैं आपके साथ हूँ। I am with you. Outside, outside का मीनिंग होता है बाहर। आउटसाइड बाहर। फॉर एग्जाम्पल, वेट आउटसाइड मतलब बाहर इंतजार करो। वेट आउटसाइड बाहर इंतजार करो। इनसाइड, इनसाइड का मीनिंग होता है अंदर। इनसाइड अंदर। पीपल, पीपल का मीनिंग होता है लोग। पीपल लोग। ओपन, ओपन मीन्स होता है खोलना। ओपन खोलना। क्लोज, क्लोज मीन्स होता है बंद। क्लोज बंद। Now, now means होता है अभी। नाउ अभी। सी, सी मीन्स होता है देखना। सी देखना। से, से मीन्स होता है कहना। से कहना। Because, because means होता है क्योंकि। Because क्योंकि। That's why, that's why का मीनिंग होता है इसलिए। That's why इसलिए। बट, बट का मीनिंग होता है लेकिन। बट लेकिन। अबाउट, अबाउट का मीनिंग होता है के बारे में। अबाउट के बारे में। For example, tell me about him. मुझे उसके बारे में बताओ। Tell me about him. More, more means होता है ज्यादा। मोर ज्यादा। लेस, लेस मीन्स होता है कम। लेस कम। बिफोर, बिफोर मीन्स होता है पहले। बिफोर पहले। आफ्टर, आफ्टर मीन्स होता है बाद में। आफ्टर बाद में। ओनली, ओनली मीन्स होता है केवल। ओनली केवल। सून, सून मीन्स होता है जल्दी। सून जल्दी। कम, कम मीन्स होता है आना। कम आना।
Well, well means होता है अच्छा, वेल अच्छा। टेक, टेक मीन्स होता है लेना, टेक लेना। कीप, कीप मीन्स होता है रखना, कीप रखना। लिटिल, लिटिल मीन्स होता है थोड़ा, लिटिल थोड़ा। फ्यू, फ्यू मीन्स होता है कुछ, फ्यू कुछ। लायर, लायर मीन्स होता है झूठा, लायर झूठा। ट्रुथ, ट्रुथ मीन्स होता है सच, ट्रुथ सच। टुडे, टुडे मीन्स होता है आज, टुडे आज। टुनाइट, टुनाइट मीन्स होता है आज रात, टुनाइट आज रात। यस्टरडे, यस्टरडे मीन्स होता है बीता हुआ कल, यस्टरडे बीता हुआ कल। टुमारो, टुमारो मीन्स होता है आने वाला कल, टुमारो आने वाला कल। Last night, last night means होता है पिछली रात, लास्ट नाइट पिछली रात। फ्यू डेज अगो कुछ दिन पहले, फ्यू डेज अगो कुछ दिन पहले। फ्यू मंथ्स अगो कुछ महीनों पहले, फ्यू मंथ्स अगो कुछ महीनों पहले। नियर, नियर मीन्स होता है पास, नियर पास। फार, फार मीन्स होता है दूर, फार दूर। सिक, सिक मीन्स होता है बीमार, सिक बीमार। क्लेवर, क्लेवर मीन्स होता है चालाक या चतुर, क्लेवर चालाक। हंग्री, हंग्री मीन्स होता है भूखा, हंग्री भूखा। थर्स्टी, थर्स्टी मीन्स होता है प्यासा, थर्स्टी प्यासा। लाफ, लाफ मीन्स होता है हंसना, लाफ हंसना। तो फ्रेंड्स आज की क्लास में बस इतना ही। I hope कि आपको आज की क्लास पसंद आई हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं चोर को english में क्या कहते हैं। और इसी तरह डेली आसानी से english सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.